चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको नए वीडियो की सूचनाएं मिलती रहे। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आइए जानते हैं आज आपकी राशियों के बारे में और आपका दिन कैसा रहेगा। हम आज के पंचांग से शुरुआत करते हैं। आज की तारीख है 28 सितंबर 2024, दिन शनिवार। यह आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है जो दोपहर दो बजकर पचास मिनट तक रहेगी। इसके बाद द्वादशी तिथि शुरू होगी। अश्लेषा नामक नक्षत्र रात एक बजकर बीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद मघा नामक नक्षत्र का आरंभ होगा। आज का राहुकाल यानी दिन का सबसे अशुभ समय सुबह नौ बजकर उन्नीस मिनट से लेकर दस बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। वहीं आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय सुबह ग्यारह बजकर तिरपन मिनट से बारह बजकर इकतालीस मिनट तक होगा। आज चंद्रमा कर्क राशि में यात्रा करेगा और सूर्य कन्या राशि में स्थित रहेगा। तारीख है 28 सितंबर 2024, दिन शनिवार। आज आपका मूड बार बार बदलता रहेगा और आप खुद भी यह नहीं समझ पाएंगे कि आपको ऐसा क्यों महसूस हो रहा है और इसे कैसे बदलना है। आपके इस व्यवहार से दूसरे लोग भी उलझन में रहेंगे। फिर भी किसी भी स्थिति में ईमानदार बने रहिए, क्योंकि यही आपके लक्ष्यों को पूरा करने में आपकी मदद करेगा। आज सब चीजों को हल्के में लें और खुद को केवल निरीक्षक की भूमिका तक सीमित रखें। फिलहाल आप निर्भर महसूस कर रहे हैं। अकेले रहने के लिए कुछ समय निकालें। पारिवारिक चिंताएं जो संभवतः दादा दादी से जुड़ी हैं, आपके मन में चल रही होंगी। आराम करें और अपनी सपनों या अवचेतना द्वारा दी गई जानकारियों को देखें। अपनी देखभाल में बिताया गया समय हमेशा अच्छा बीतता है। यह आपके महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने का एक अच्छा समय है और आज आप बेहद भाग्यशाली हैं। आपकी मेहनत का फल समृद्धि और प्रतिष्ठा के रूप में आपको निश्चित रूप से मिलेगा। आप क्या करना चाहते हैं या आप क्या कर सकते हैं, यह इस पर निर्भर करता है कि आप क्या सोचते हैं। अपनी ऊर्जा का उपयोग किसी मुश्किल में फंसे व्यक्ति की मदद के लिए करें। याद रखें, यह शरीर एक दिन मिट्टी में मिल जाने वाला है। अगर यह किसी के काम नहीं आ सका तो इसका क्या लाभ। बड़े लोगों का आशीर्वाद लेकर आगे बढ़ें, इससे आपको धन लाभ हो सकता है। कामकाज में अत्यधिक तनाव के कारण परिवार की जरूरतों और इच्छाओं को नजरअंदाज न करें। आप अनुभव करेंगे कि प्यार में गहराई है और आपका प्रिय आपको हमेशा बहुत प्यार करेगा। चाहे ऑफिस की राजनीति हो या कोई विवाद, चीजें आपके पक्ष में झुकी हुई नजर आएंगी। आज आप घर में अधिकांश समय सोते हुए बिता सकते हैं, लेकिन शाम को आपको एहसास होगा कि आपने कितना कीमती समय बर्बाद किया है।
आपका वैवाहिक जीवन इससे पहले कभी इतने रंगीन नहीं रहा है। इस समय का ग्रह गोचर आपके लिए बहुत शुभ है। किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह और सहयोग से आप सामाजिक रूप से अपनी छवि को बेहतर बनाने में सक्षम रहेंगे। निकटतम संबंधियों के साथ आपके रिश्तों में और अधिक मिठास बढ़ेगी। अपने जज्बातों को न छोड़ें, वरना बाद में पछतावा होगा। जो बातें आपकी अपेक्षाओं के अनुसार हो रही हैं, उनका आनंद लेना सीखें। सकारात्मकता बढ़ाने के लिए वही बातें करें जो आपको खुशी देती हैं, उस पर ध्यान दें। दूसरों से अपनी तुलना करने से नकारात्मकता बढ़ेगी। किसी भी व्यक्ति के साथ लेन देन करते समय संयम बरतें। काम के दौरान किसी पर दबाव न डालें, वरना नुकसान हो सकता है। वैवाहिक जीवन से जुड़ी जिम्मेदारियों को सही तरीके से निभाएं। कार्यक्षेत्र में किसी से भी जरूरी जानकारी साझा न करें। आपका कोई धन से संबंधित मामला सुलझ सकता है। आपको कार्यक्षेत्र में कोई बड़ी उपलब्धि मिलने की संभावना है। आप घर में एक नया वाहन ला सकते हैं, लेकिन आपको अपने बढ़ते खर्चों पर नियंत्रण करने के बारे में सोचना होगा। जीवन साथी का सहयोग और सानिध्य आपको भरपूर मात्रा में मिलेगा। आपके परिवार में किसी सदस्य से कोई खुशखबरी मिल सकती है। सतर्क रहें। कोई भी सरकारी काम शुरू करने से पहले उससे संबंधित दस्तावेजों को व्यवस्थित कर लें, क्योंकि एक छोटी सी गलती का बहुत बड़ा परिणाम हो सकता है। अनुभवी व्यक्ति की सलाह पर अमल करना आपको किसी बड़ी मुश्किल से बचा सकता है। अब बात करते हैं लव लाइफ की। पारिवारिक माहौल खुशनुमा रहेगा और किसी पुराने मित्र से लंबे समय बाद मिलने से बेहतरीन यादें ताजा होंगी। आप हाल ही में अपने जीवन में सभी प्रकार के संबंधों को लेकर लापरवाह रहे हैं, लेकिन आपको समय रहते इन दूरियों को कम करने के लिए कदम उठाने चाहिए। आपके पार्टनर ने आपके कठिन समय में आपका काफी साथ दिया है, लेकिन आप उसी उत्साह से उनका साथ नहीं दे पाए हैं। केवल अपने साथी की कमियों को देखने में न लगे। आपको इस बात पर भी ध्यान देना चाहिए कि उन्होंने खुद में कितना सुधार किया है। अपने और अपने साथी के बीच दूरी न आने दें। धोखे या ठगी से बचने के लिए अपने साथी की सलाह जरूर लें। ध्यान रखें, रिश्ते में मनमुटाव होना स्वाभाविक है, बस समय रहते इन्हें दूर कर लें। आज आप अपने साथी के साथ भविष्य के सपनों को संजोना चाहते हैं। तनाव दूर करने के लिए साथी के साथ समय बिताना लाभदायक होगा। अपने साथी से अपनी धन और आर्थिक स्थिति के बारे में भी सब कुछ साझा करें। प्यार में बढ़ोतरी के लिए किसी जादू का इंतजार न करें। आपके प्रयासों से ही यह फलित होगा। लापरवाही न करें, वरना आप धोखे का शिकार हो सकते हैं। यदि आप व्यवसाय या नौकरी में परिवर्तन करना चाहते हैं तो यह सही समय है। अपने विकास के लिए नए कार्य और नए अवसरों की तलाश करें।
दान देने या नॉन प्रॉफिट संगठनों के साथ काम करने में भी आपकी रुचि हो सकती है। आज का वक्त इसे करने के लिए उपयुक्त है। अपनी महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए प्रयास करें जिनके बारे में आप लंबे समय से सोच रहे हैं। आपकी कड़ी मेहनत अब रंग लाने वाली है और आपके कौशल अब कार्यस्थल पर भी पहचाने जाएंगे, जिससे आपको आर्थिक लाभ होगा। बड़ी उपलब्धियों के लिए बड़ी महत्वाकांक्षा की आवश्यकता होती है, इसलिए बड़ा सोचें। आज कार्यक्षेत्र में आप किसी गलतफहमी का शिकार हो सकते हैं, लेकिन अपनी सहकर्मियों की आलोचना न करें। ग्रहों के प्रभाव के कारण आप तनाव और गुस्से में आ सकते हैं और आप अपनी भड़ास अपने सहयोगियों पर निकाल सकते हैं, जिससे आपके कार्यस्थल में अनावश्यक और अतिरिक्त तनाव उत्पन्न होगा, जो आपके स्वास्थ्य को भी प्रभावित कर सकता है। इसलिए इससे दूर रहने का प्रयास करें। अपने व्यावसायिक कार्य प्रणाली को गोपनीय रखें। यदि आप नए प्रोजेक्ट को शुरू करने की योजना बना रहे हैं तो इसे अच्छी तरह से योजना बनाएं, तो उस पर तुरंत अमल करें। किसी अनुभवी और बड़े व्यक्ति की मदद आपके लिए कार्यक्षेत्र में उन्नति लाएगी। ऑफिस के कार्य समय पर पूरे होंगे। अब बात करते हैं सेहत की। आज आप काफी ऊर्जावान महसूस करेंगे और बाहर के कार्य करने के लिए यह समय बहुत उपयुक्त है, खासकर प्रतिस्पर्धी खेलों में। लेकिन यदि आप अपने शरीर से उसकी क्षमता से अधिक काम लेंगे तो आपको मानसिक थकान भी महसूस हो सकती है, जो सामान्यतः आपको नहीं होता। कुल मिलाकर आज का दिन आपके लिए काफी सकारात्मक रहेगा, क्योंकि आपकी शारीरिक स्थिति अत्यंत उत्तम है। आज आपकी राशि के अनुसार बीमा से जुड़ी किसी नई योजना में निवेश करना आपके लिए शुभ रहेगा और रियल एस्टेट में निवेश का भी अच्छा अवसर मिल सकता है। यदि आप क्रेडिट कार्ड के ऑफर्स का उपयोग कर रहे हैं तो यह भी आपके लिए फायदेमंद हो सकता है। तो आज का दिन उसके लिए अनुकूल है। यदि आप होम लोन लेने की इच्छुक हैं तो यह समय आपके लिए सकारात्मक परिणाम दे सकता है। इस समय व्यक्तिगत वित्त के प्रबंधन पर ध्यान देना फायदेमंद साबित होगा और नए निवेश के अवसर तलाशने से भी लाभ हो सकता है। अगर आप लोन के बारे में विचार कर रहे हैं तो आज का दिन आपके निर्णय के लिए सफल साबित होगा। ऑनलाइन बैंकिंग से जुड़े किसी भी लेन देन को आज सुरक्षित रूप से पूरा करें। यह आपके वित्तीय सुरक्षा को मजबूत करेगा। व्यवसाय सॉफ्टवेयर में निवेश करने के लिए यह एक बेहतरीन समय है जो आपके व्यापार को आगे बढ़ाएगा।
यदि आप क्रिप्टो करेंसी से जुड़े हैं तो आज आपके लिए इसमें नए अवसर उत्पन्न हो सकते हैं। स्टॉक ट्रेडिंग के लिए आज का दिन आपके लिए शुभ संकेत लेकर आ सकता है, इसलिए समझदारी से फैसले लें। अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर का सही तरीके से उपयोग करना आज आपके वित्तीय मामलों को सुधारने और लाभ प्राप्त करने में सहायक होगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में आज कोई नई परियोजना या विचार शुरू करना आपके लिए लाभकारी साबित हो सकता है। एंटरप्राइज सॉल्यूशंस में निवेश करना दीर्घकालिक फायदों की ओर इशारा करता है, इसलिए इसे अनदेखा न करें। ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स पर ध्यान केंद्रित करने का यह आदर्श समय है जो आपके व्यापार के विस्तार को गति दे सकता है। यदि कानूनी सलाह की जरूरत हो तो आज इसका लाभ उठाएं, क्योंकि इसका असर लंबे समय तक बना रहेगा। क्लाउड कंप्यूटिंग से जुड़े व्यावसायिक कार्यों में सफलता प्राप्त करने का यह उपयुक्त समय है। मार्केटिंग ऑटोमेशन का उपयोग आज आपके व्यवसाय को गति देगा। जीवन बीमा से जुड़े फैसले लेना आज आपके भविष्य को सुरक्षित कर सकता है, इसलिए इसे प्राथमिकता दें। इसके साथ ही डेटा सुरक्षा पर विशेष ध्यान देना आपकी राशि के अनुसार व्यापार में स्थिरता और सुरक्षा सुनिश्चित करेगा। आज शनि मंदिर जाकर शनि देव का दर्शन और पूजा करें। सरसों का तेल, काले तिल, काला कपड़ा और नीले फूल अर्पित करने से शनिदेव की कृपा प्राप्त होगी। सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें और आपका दिन शुभ हो।